नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या भारत के अंदर जो कानून है उसका दुरुपयोग जो है वो क्या बढ़ गया है। ये बात मैं नहीं बोल रहा हूँ, एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में यानी किसने निकाली है रिपोर्ट, रिपोर्ट निकाली है NCRB. इस NCRB की रिपोर्ट में आंकड़े प्रस्तुत किए गए, उस आंकड़ों में पता चला कि भारत में Preventive Detention के जो केस हैं उनमें ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जानेंगे कि Preventive Detention होता क्या है और इसके ज़्यादा केस बढ़ने से क्या-क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, NCRB, इसकी फुल फॉर्म है National Crime Bureau. इससे पहले मैं एक सेशन कर चुका हूं, NCRB के आंकड़े थे, वहां पर मैंने NCRB के बारे में डिटेल से बताया हुआ है, किसके अंडर ये आती है, कब इसकी स्थापना हुई थी, कहाँ इसका हेडक्वार्टर, तो जाकर आप पहले वाली वीडियोस भी देख लीजिए। फिलहाल NCRB के कुछ आंकड़े प्रस्तुत किए गए, उन आंकड़ों में बताया गया कि 2020 की तुलना में 2021 में जो निवारक निरोध कानून है, जो Preventive Detention है, उसका जो उपयोग है वो लगभग 23% इसके अंदर इंक्रीज हुआ है, यानी जिसमें 1.1 लाख से अधिक लोगों को निवारक हिरासत में रखा गया है। अब निवारक हिरासत होती क्या है सर, ये Preventive Detention होता क्या है, ये तो बता दो ना, फिर हम इस मुद्दे को समझें। तो चलिए समझते हैं निवारक निरोध यानी कि Preventive Detention क्या है। हमारे संविधान में आर्टिकल 22 के अंदर अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार या हिरासत लिए में लिया जाता है तो उसको वहां पर कुछ ना कुछ राइट्स दिए गए हैं अपने आप को सुरक्षा प्रदान करने के लिए। तो यहां पर हमारे सामने दो तरीके के दो तरीके के हम कहेंगे कि डिटेंशन निकल के आते हैं। एक होता है दंडात्मक, एक होता है निवारक, यानी प्रिवेंटिव होता है और एक होता है प्यूनिटिव। प्रिवेंटिव के बारे में हम बात करते हैं। प्रिवेंटिव का मतलब होता है कि एक पर्सन को पुलिस की कस्टडी में रखा गया है, किस बिहाफ पे, किस बेसिस के ऊपर, सिर्फ और सिर्फ संदेह होने के आधार पर। भाई कोई व्यक्ति आने वाले टाइम में ऐसा संदेह हुआ पुलिस को कि आने वाले टाइम में ये लोगों को मारने वाला है या फिर इसकी वजह से समाज के अंदर कोई ना कोई हानि पहुंचने वाली है, सिर्फ और सिर्फ संदेह हुआ पुलिस को और उस संदेह के आधार पर पुलिस ने उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया और इसके अंतर्गत पुलिस के पास किसी व्यक्ति, किसी ऐसे व्यक्ति को हिरासत में लेने का अधिकार है, ध्यान रखना, जिस पर उसे अपराध करने का संदेह है। कुछ मामलों में वारंट या मजिस्ट्रेट का प्राधिकरण के बिना गिरफ्तारी करने का भी अधिकार है। मतलब वारंट चाहिए ही नहीं है, पुलिस जाएगी भैया मुझे ऐसा शक है तुम्हारे ऊपर, और मतलब उठा के लेके आ जाएगी पुलिस कस्टडी में।
ये तो हो गया निवारक निरोध, यानी अपराध होने से पहले ही किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लेना। अब आप बोलेंगे अरे सर ये तो बहुत ज़्यादा मिसयूज होगा इस चीज़ का। देखिए ये जो चीज़ें हैं वो समाज को सुरक्षित रखने के लिए बनाई गई थी। भाई हम क्यों वेट करें किसी का अपराध होने का? भाई अपराध होने के बाद अगर हम कोई वेट कर रहे हैं, इससे बेटर ये होगा संदेह है वो आने वाले टाइम में क्या पता बम विस्फोट करने वाला हो, ये संदेह हुआ, सस्पिशियस उसके एक्टिविटीज थी, पुलिस ने पकड़ लिया और बच गए हम। तो यहाँ पर यह भी जरूरी है, लेकिन इसका एक तरीके से मिसयूज भी हमारे सामने आता है। फिर हमारे सामने आता है Punitive detention. ये जस्ट ऐसा है कि भाई किसी ने अपराध कर दिया है, अब अपराध करने के बाद उसको सजा मिलेगी, अब उसको तब गिरफ्तार किया जाएगा वास्तव में अपराध किया गया हो या फिर अपराध करने का प्रयास किया गया हो, तब यहां पर ये डिटेंशन आता है। तो दो तरीके के डिटेंशन होते हैं हमारे सामने, हिंदी और इंग्लिश में आप लोगों को मैंने अच्छे से क्लियर कर दिया है। फिर हम बात कर लेते हैं जो NCRB है, इन्होंने जो आंकड़े प्रस्तुत किए हैं उनमें मेन पॉइंट्स क्या क्या हैं। देखिए हिरासत की सबसे अधिक संख्या 2021 के अंत तक निवा, निवारक हिरासत में रखे गए कुल 24,500 से अधिक लोग या तो हिरासत में थे या अभी भी हिरासत में हैं, जिनकी संख्या 2017 के बाद NCRB ने इस आंकड़े का रिकॉर्ड करना जारी शुरू किया था, तब से अब तक की सबसे अधिक है। तो देखिए कितने ज्यादा लोगों को निवारक हिरासत के अंदर रखा गया। राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में बात करूं तो टॉप में तमिलनाडु और उसके बाद तेलंगाना आता है, फिर गुजरात आता है, और जम्मू कश्मीर जो यूनियन टेरिटरी में टॉप कर रहा है। इसके बाद जो इसके रिलेटिव Preventive detention है, मतलब कि एक तो हमने समझ लिया प्रिवेंटिव लॉ क्या आते हैं, कोई इससे रिलेटिव भी है क्या? बेशक है। NCRB के आंकड़ों से पता चला है कि जो एनएसए यानी नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के तहत गिरफ्तार किए गए लोगों की संख्या 2020 की तुलना में काफी कम हो गई थी। एनएसए के तहत जो निवारक निरोध के मामलों की संख्या 2020 में 741 चरम संख्या पर पहुंची थी और 2021 में ये जो संख्या है वो गिरकर चार सौ तिरासी हो गई। हमारे यहाँ पर गुंडा एक्ट भी चलता है, एक स्वापक औषधि और मन प्रभावी पदार्थ अधिनियम 1988 में अवैध व्यापार की रोकथाम ये भी चलता है हमारे सामने, जो इससे रिलेटिव ही है। लोक सुरक्षा यानी पब्लिक सेफ्टी एक्ट भी चलता है, narcotic drugs and psychotropic substance act 1985 भी है हमारे सामने। इनसाइडर ट्रेडिंग निषेध पीआईटी जिसको बोला गया है, प्रोहिबिशन ऑफ इनसाइडर ट्रेडिंग, ये भी चलता है। इसके अलावा कालाबाजारी और आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति की रख रखाव के निवारक अधिनियम 1980 ये भी चलता है। आपको पता हो कि जब कोरोना वायरस के दौरान भारत में जैसे लॉकडाउन लगा था तो लोगों ने कालाबाजारी करनी शुरू कर दी थी मास्क की, अपने अंदर रखने मतलब कि दुकानों में उसको बहुत ज़्यादा हाई रेट पे बेचना स्टार्ट कर दिया था। तो वहां पर ये सब चीज़ें आ गई थी, ये कानून जो वहां पर लगाया गया था कि कोई भी आवश्यक वस्तुओं को आप रख नहीं सकते। क्लियर हुआ।
अब समस्या और चुनौती के बारे में बात कर लेते हैं। अन्य अधिनियमों का दुरुपयोग यानी मिसयूज ऑफ अदर एक्ट। देखिए, एक तो हमारे सामने आता है अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंटिव एक्ट, यूएपीए जिसको बोला जाता है। फिर हमारे सामने आता है महाराष्ट्र संगठित अपराध नियंत्रण अधिनियम, जैसे कानूनों भी जो निवारक निरोध हेतु उपाय प्रदान करते हैं। सरकारी अधिकारियों द्वारा हेरफेर, देखिए जिला मजिस्ट्रेट हो गया, पुलिस भी अक्सर किसी भी दो समुदायों के बीच जो ऊपर उभरती सांप्रदायिक झड़पों या संघर्ष में कानून या व्यवस्था को नियंत्रण करने के लिए निवारक निरोध का दुरुपयोग करते हैं, भले ही यह हमेशा सार्वजनिक अव्यवस्था का कारण न हो। मतलब यहाँ पर इसका दुरुपयोग मिसयूज किया जाता है। सर्वोच्च न्यायालय का जो इसके ऊपर व्यू था, जुलाई 2022 के अंदर सर्वोच्च न्यायालय के एक अवकाश पीठ ने तेलंगाना में एक चैन स्नेचर, जो चैन खींचते हैं ना भाई, चैन खींचने वाले को स्नैच स्नेचर कहते हैं, जो गले में किसी ने सोने की चैन पहन रखी है, वो चोर जो होते हैं वो चैन को खींच कर भाग जाते हैं, उसे चैन स्नेचर बोला जाता है। उनके लिए निवारक निरोध कर दिया था भाई। मतलब ये कि भाई किसी पे शक हो भैया ये चैन स्नेचर है, पकड़ लो इसको, तो इसको रद्द करते हुए देखा, मतलब रद्द किया था कि भाई राज्य को जो शक्तियां दी गई हैं वो असाधारण है, क्योंकि ये व्यक्ति की स्वतंत्रता को व्यापक स्तर पर प्रभावित करती है, अतः इनका उपयोग संयम से किया जाना चाहिए। ऐसे नहीं कि हर किसी के ऊपर आपने Preventive Detention लगा के बैठ गए हो। न्यायालय ने यह भी कहा कि इन शक्तियों का इस्तेमाल सामान्य कानून और व्यवस्था की समस्याओं को नियंत्रण करने के लिए नहीं किया जाना चाहिए। यानी कुछ ऐसी स्पेशल सिचुएशन आपके सामने आ गई है या फिर आपके सामने ऐसे कुछ एविडेंस सामने आ गए हैं, तब जाकर आप Preventive Detention का यूज करिए ना। इससे आप किसी व्यक्ति की फ्रीडम, जो उसको स्वतंत्रता मिली है, उसका उल्लंघन क्यों कर रहे हैं? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को Preventive Detention क्या होता है, Punitive detention क्या होता है और इसका कैसे उपयोग बढ़ता जा रहा है या फिर कहीं इससे दुरुपयोग बढ़ता जा रहा है, वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आया तो ये मुझे कैसे बता सकते हैं कि वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और ज़्यादा ही पसंद आए तो शेयर भी कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.